स्टुडेंट चैप्टर नंबर फॉर स्ट्रक्टर आफ मॉलिक्यूल्स में आज का जो हमारा टॉपिक है 4.5 को हमने करनों कॉंटिनीव किया था नेचर आफ बॉंडिंग और प्रॉपरिटीज वाला जो टॉपिक उसमें पहला हमने कर लिया था यहांनि कमपॉंड आज हमार क्या चीज है ऐसा बॉंड जो के मुच्वल शेरिंग आफ एलेक्टरॉन की वज़ए से बनता है बिट्वीन एक्टम्स है जिसमें जितने एक्टम्स कंबाइन होंगे वो सारे के सारे एलेक्टरॉन शेयर करेंगे किसलिए शेयर करते हैं अपने डुप्लेट यह पी रॉक् कंप्लेट करना है इसको अगर दो एलेक्टरॉन्स हो जाए तु इसकी जो अलेक्टरॉनी कंफिगरेशन है वो नॉबल गैस के जैसे बन जाएगी हैड्रोजन स्टेबल हो जाएगा अब तू एलेक्टरॉन की रिक्वार्मेंट है टू में से एक इसके पास मौजूद है ए यह क्या काम कर सकता है इसकी जो electronic configuration है वो noble gas की जैसे बन जाएगी क्लोरीन भी stable हो जाएगा सो यहाँ पे क्या होता है hydrogen duplicate complete करने के लिए chlorine octet complete करने के लिए यह हमारे पास जो chlorine का un pair electron है और hydrogen का un pair electron है यह दोने electron आपस में share करके क्या चीज़ बना लेते हैं covalent bond बना लेते हैं तो ऐसा bond जो कि mutual sharing of electron की वज़े से बनता है उसका हम क्या कहते हैं covalent bond कहते हैं और covalent bond की result में हमें जो product मिलता है उस product को हम क्या कहते है molecule या पिर हम कहते हैं covalent compound कहते हैं बात के लिए रहोगे इसी दार अगराप H2O के case में देख लें हमारे पास oxygen इस तरह बना है H2O molecule का structure है oxygen का आउटर मोस्टेल में कितने electrons हैं six electrons है दो lone pair हैं और दो हमारे पास unpairs होते हैं hydrogen का आउटर मोस्टेल में बना है इसको डूपलेट की ज़रूरत है इसको भी डूपलेट की ज़रूरत है oxygen को octet की ज़रूरत है octet में से means 8 electrons चाहिए 8 में से 6 मौझूद है दो की मज़ीद requirement है hydrogen डूपलेट एक मौझूद है एक की मज़ीद requirement है hydrogen एक मौझूद है एक की मज़ीद requirement है बात कलियर अब यह क्या काम करेंगे यह सारे के सारे हमारे पास यह जो oxygen है इंपर एलेक्षुन एक्सीजिन के साथ शेयर करके यह पास यह born बना लेते हैं decepunto बन गया कोवैलेंट किम पॉइंट कियो है प alternator कोवैलेंट कमड़ के बात क तो Jacob हमेशा बान्न की बनता हैं तो से कोवैलेंट बाइंट कि विच में बनता है Penal और नॉन मेटल कीं में आयोनिक बांड बनेगा क्योंके मेटल्स एलेक्ट्रो पॉजिटिव होते हैं नॉन मेटल एलेक्ट्रो नेगेटिव होते हैं जब भी दो नापस में आते हैं आपे complete transfer of electron का phenomenon होगा complete transfer of electron की वज़े से ionic bond बनेगा non-metals electronegative होते हैं हमेशा अपने duplicate या octet complete करने के लिए electron के sharing करते होते हैं क्यों क्योंकि वो electron donate नहीं कर सकते होते हैं बात clear है electron gain कर सकते हैं donate नहीं कर सकते हैं इसलिए यहां पर हमारे पास non-metals के बीच में अगर bond बनता है तो वो कौन सा bond होगा वो हमाज पास bond होगा covalent suppose करें आपके पास CH4 है इसी तरह आपके पास N2 है इस तरह आपके पास O2 है BR2 है आपके पास इस तरह आपके पास HCl है and H2SO4 है and so on चलते जाएं non-metals के बीच में जो bond बनेगा वो कौन सा होगा वो covalent bond होगा ठीक है result में आपको covalent molecules या covalent compound मिलेंगे तीसरा point हमारा क्या है तीसरा point हमारा यह है कि ऐसे covalent compounds जिनका molecular mass जो है वो अगर low हो पॉइंट नोट करें, ऐसे कोविलेंट कमपाउंड जिनका मॉलीकुलर मास अगर लो हो, तो वो क्या होते हैं? वो या तो गैस होंगे, या पिर ऐसे लिकुड होंगे, जिसका बॉइलिंग पॉइंट क्या चीज़ होगा? लो होते हैं. अगेन आम टेलिंग यू, ऐसे कोविलेंट कमपाउंड जिनका मॉलीकुलर मास लो होता है, वो या तो गैस होंगे, या पिर ऐसे लिकुड होंगे, जिनका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा? बहुत लो होगा. जबकि इसके अपूजिट हमारे पास ऐसे कोविलेंट कोविलेंट कमपाउंड जो होते हैं, इनकी मेल्टिंग पॉइंट और बहुत लो होती है, उसकी वज़ा है क्या है क्योंकि इसमें म्यूचल शेरिंग एफ एलेक्ट्रॉन की वाइसे कोविलेंट बाउंड बलता है, और इंटर मॉलिकुलर फोर्स एस कंपेर टो आयॉनिक बाउंड या यॉनिक कंपाउंड बहुत ज्यादा वीक होती हैं, इंटर मॉलिकुलर फोर्स वीक होंगी तो उनको ब्रेक करने के लिए आपको मिनिमम एनरजी अप्लाई करने पड़ेंगे, तो कोविलेंट कंपाउंड की जो मेल्टिंग पॉइंट्स और बोलिंग पॉइ कोविलेंट कंपाउंड में एलेक्राउंड के शेरिंग हो जाती हैं, इनके पास तो फ्री एलेक्राउंड मौजूद नहीं होते हैं, बात के लिए रोगई, फ्री एलेक्राउंड कहते हैं मॉबाइल एलेक्राउंड को, यहाँ पे एक क्वेस्चन पैदा होता है, स्टूड एक्षीजन के लोंड पयर और यह अक्षीजन के साथ बाइंड है ये दोनों पयर इसका हम फ्री अलेक्लियज नहीं कह सकतें, बत क्लियर फ्री अलेक्रण्स ऐसे होते हैं जो को कहते हैं free electrons, so electricity के लिए, conduction के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है, free electrons या फिर free ions, covalent compounds में ना तो free electrons हैं या ना तो फिर free ions मौझूद है, इसलिए covalent compound यह heat और electricity के क्या होते हैं, bed conductors होते हैं, एक point यहाँ पर given है, कि अगर हमारे पास polar compounds है, polar covalent compounds, उनका अगर हम aqueous solution बना लें, aqueous solution का क्या मतलब है, अगर polar covalent compounds को हम water में dissolve करें, water में solution बना लें, यह point मैंने आपको पहले भी बताया थै कि जब भी aqueous का word आएगा, आपको समझ जाना चाहिए, कि यहाँ पे solvent water यूज़ हो रहा है, ठीक है, aqueous का word solvent water के लिए यूज़ होता है, so polar covalent compounds को अगर हम aqueous solution बना लें उनका, तो उसमें heat और electricity की conduction हो सकती है, तीसरा point, यह हमेशा in soluble होते है water में, बात क्लियर, और किसमे soluble होते हैं, non aqueous solvents, ऐसे solvents जो के water के इलावा जो बाकी हैं, अभी मैंने आपको point बता है, के aqueous solvent water को कहते है, non aqueous solvents जैसे benzine है, ethers हैं यह सारे non aqueous solvents हैं, so covalent compounds water में soluble नहीं होते हैं, और non aqueous solvents जैसे आपके पास benzine है, ether है वगेरा, उसमें यह soluble हो जाते हैं, last point जो हमारे पास है, large molecules with three dimensional bonding from covalent crystals which are very stable and hard, large molecules, यहां पे मुराद है diamond और graphite और इसके जैसे बहुत सारे molecules, ऐसे molecules को हम कहते हैं, super giant molecules को कहते हैं, बात करिए रहो गई, diamond है, graphite है, इनको कहते हैं, super giant molecules, large molecules होते हैं, और उसमें जो bonding होती है, वो three dimensional crystal form में होती है, three dimensional crystal form का क्या मतलब है, या पहले मैं आपको large molecules या super giant का idea बता दूँ, large molecules इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें number of bonds बहुत ज्यादा बनते होते हैं, और यह हमारे पास three dimensional crystal जो bonding होती है, उस form में होते हैं, three dimensional crystal में आपको पहले भी कहा था crystal structure कहते हैं, कि हमारे पास regular pattern में atoms अरेंज हो जाते हैं, इसको हम कहाते हैं crystal three dimensional कि इसको कहते हैं, ऐसा कोई भी हमारे पास object है, जिसके आपके पास height भी होती है, जिसकी width भी होती है, जिसकी depth भी होती है, बात clear हो गई, को हमारे पास जो diamond का molecule है, उसमें structure होती है, एक तो crystal की form में होता है, means के atoms हो जो हैं एक regular pattern में आरेंज होते हैं, दूसरा हमारे पास वो three dimensional होता है, means के गहाँडम के पास is stable और hard बहुत ज्यादा होते हैं और इसके बाद हमारे पास इनके जो melting points और boiling points होते हैं वो भी बहुत ज्यादा high होते हैं इसके बाद हमारे पास आता है polar और non-polar compounds polar non-polar में simple हमारे पास दो points है polar और non-polar जैसे आप लोगोगों ने सुना होगा like dissolve is thing like, polar equivalent components polar solvent how Ganon-polar how變结 проб want बात क् chỉी आ हमारे पास जो polar covalent compounds है, पॉलर फ्रॉच अगर हम एक्वेस सुलुशन बना लेन तो इसमें वरइक्प्क हो सकती है polar capital fertile weuteur में Pat। बात क्लिए aspect के बाद इंशालला मारा टॉपिक है कोडिनेट कोविलेंट कमपॉंड्स और मैटल्स का उश्कॉम इंशालला नेक्स्ट लेक्टर में डिटेल से डिसकस करेंगे